हाँ जी, तो आज भी हर जगह क्लीन स्वीप तबाही मचा दी भाई हमारी टीम ने। अगर आप जाके Telegram पे देखोगे, स्मॉल लीग छोड़ो भाई, 50 मेंबर, 100 मेंबर, 150, 200 मेंबर्स तक की जो मिनी ग्रैंड लीग होती है वो हमने स्मॉल लीग की टीम से विन की है। अगर आप हमारी टीम देखना चाहते हो तो Telegram पे आके देख लो, और रिजल्ट्स देखने हैं तो रिजल्ट्स भी मैं शेयर कर दूंगा। वीडियो में हम इसलिए नहीं दिखा पा रहे क्योंकि बहुत लंबी हो जाएगी। Telegram पे मैं अपने रिजल्ट शेयर कर दूंगा कि क्या रिजल्ट रहे इस मैच के। हालांकि हमने लास्ट मोमेंट पे हर्षित राणा को ड्रॉप करके रवि बिश्नोई को लिया था, लेकिन जिन लोगों ने चेंज नहीं किया होगा उनके लिए और भी फ़ायदा हुआ, क्योंकि हर्षित राणा, नवीन उल हक, मिचेल स्टार्क भी थे उस टीम में, Varun Chakravarthy, captain Sunil Narine, vice captain K Rahul, जिन्होंने 3 कैच भी पकड़े, बैटिंग से भी रन बनाए। तो भाई खतरनाक टीम, मतलब अगर उसमें शायद एक या दो प्लेयर प्लेयर को इधर उधर कर दो तो वो मेगा ग्रैंड लीग की टीम है। तो आज भी हमने कल की तरह हर जगह विन किया। होप कि हम ऐसे ही कंटिन्यू करते रहें। आज का पहला मैच इतना अच्छा नहीं गया, मैं मानता हूँ ये बात, लेकिन सेकंड मैच में हमने सब कुछ कवर कर लिया और 50-100 मेंबर तक की विनिंग की है। अब बात कर लेते हैं आज के मैच की। तो आज मैच खेला जाएगा मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में। दोनों ही टीम के लिए मैच इंपॉर्टेंट तो नहीं बोलूँगा मैं, क्योंकि मुंबई इंडियंस तो ऑलमोस्ट टूर्नामेंट से बाहर हो गई, लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद के पॉइंट ऑफ व्यू से मैच बहुत इंपॉर्टेंट है। वह मैच जीतना चाहेंगी और अगर जीत जाती हैं तो नंबर 3 पर भी आ जाएंगी। तो देखते हैं कौन मैच जीतता है। हालांकि सनराइजर्स हैदराबाद बहुत फेवरेट है, लेकिन मुंबई के पास अब खोने के लिए कुछ नहीं है, अपने होम ग्राउंड में खेलेंगे तो हो सकता है कि कल मुंबई भी अपसेट कर दे और मुंबई कल मैच जीत जाए। आ, तो बात कर लेते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट की कि वानखेड़े की पिच रिपोर्ट क्या कहती है। A ground with something in it for everyone, specially for batters, has good swing in early overs but a high scoring venue usually. भाई देखो, यहाँ पे हमेशा से ना वानखेड़े का एक तो डायमेंशंस भी इतने बड़े नहीं है और शुरुआती कुछ ओवर्स में मूवमेंट मिलती है, मैं मानता हूँ। अब सामने देखो भुवनेश्वर है, भुवनेश्वर को मूवमेंट मिल सकती है। इधर अगर हम बात करें तो तुषारा और बुमराह है, उनको भी मूवमेंट मिल सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग रहेगा। हालांकि लास्ट मैच यहाँ पे 170 ही रन बने थे मुंबई वो केकेआर से, और मुंबई ने वो चेज़ भी नहीं कर पाई थी, केकेआर ने वो डिफेंड भी कर लिए थे। लेकिन ज़रूरी नहीं है आपको डेली ऐसा ही देखने को मिलेगा। हाँ, कल यहाँ पर रनों की बारिश देखने को मिल सकती है, और स्पेशली अगर हैदराबाद पहले बैटिंग करे तो, क्योंकि हैदराबाद का भाई यही सीन है, या तो डायरेक्ट 200 प्लस या फिर 150 भी नहीं। तो अगर हैदराबाद पहले बैटिंग करती है तो अच्छे खासे रन आपको इस पिच पर दिख सकते हैं। शुरुआती ओवर्स में कुछ बॉलर्स को मदद मिलेगी और स्पिनर्स के लिए इस ग्राउंड पे ऐसा खास कुछ है नहीं। तो ये बात हो गई पिच रिपोर्ट की। अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड की कि अभी तक सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई के बीच में कितने मैच खेले गए। अभी तक 22 मुकाबले इन दोनों ही टीमों के बीच में खेले गए, जिनमें से 12 मुकाबले मुंबई इंडियंस ने जीते हैं और 10 मुकाबले सनराइजर्स हैदराबाद ने जीते। तो अगर हेड टू हेड भी देखो तो ऐसा नहीं है कि भाई मुंबई इंडियंस का बहुत पलड़ा भारी है।
सनराइजर्स हैदराबाद बहुत क्लोज है। लास्ट मैच भी आपको याद होगा सनराइजर्स हैदराबाद ही जीती थी, जो इसी सीज़न हुआ था, जिसमें 277 रन बना दिए थे सनराइजर्स हैदराबाद ने। तो ऐसा नहीं है कि भाई Mumbai Indians head to head को देख के बहुत फेवरेट है। इस टाइम अगर हम करंट फॉर्म देखें तो सनराइजर्स हैदराबाद बहुत ज़्यादा फेवरेट है इस मैच को लेके। दस बार हैदराबाद, बारह बार मुंबई। अब बात कर लेते हैं इनके लास्ट हेड टू हेड के मैच के बारे में कि जब लास्ट हेड टू हेड इन दोनों बीच में हुआ था तो क्या हुआ था, सबको पता है, रन फेस्ट देखने को मिला था। 27 मार्च को वो मुकाबला खेला गया था। सनराइजर्स हैदराबाद ने 277 रन बना दिए थे तीन विकेट के नुकसान पे 20 ओवर में। मुंबई इंडियंस ने भी चेज़ करते हुए, हालांकि वो चेज़ नहीं हो पाया था लेकिन बहुत क्लोज चले गए थे। हार्दिक पांड्या ने उस मैच में बहुत स्लो इनिंग खेल दी थी जिसकी वजह से चेज़ नहीं हो पाए, नहीं तो शायद हो जाता। और मुंबई इंडियंस ने 246 रन बनाए थे। इस मैच में टॉप परफॉर्मर कौन थे सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से? क्लासन ने बहुत खतरनाक पारी खेली थी, 80 रन बनाए थे। अभिषेक शर्मा ने बहुत ताबड़तोड़ शुरुआत दी थी और मुझे याद है शायद अभिषेक शर्मा इस मैच के मैन ऑफ the match भी थे। तिरसठ रन अभिषेक शर्मा ने बनाए थे। ट्रेविस हेड ने भी बासठ रन बनाए थे। पैट कमिंस ने इस मैच में दो विकेट ली थी। जयदेव उनादकत ने इस मैच में दो विकेट लिए थे। ये बात हो गई सनराइजर्स हैदराबाद के टॉप परफॉर्मर की। अब बात कर लेते हैं कि भाई मुंबई इंडियंस की तरफ से कौन टॉप परफॉर्मर थे इस मैच में। तिलक वर्मा। कॉन्स्टेंटली अगर कोई एक प्लेयर बैटिंग से, बल्लेबाजी से रन बनाता हुआ आ रहा है मुंबई इंडियंस के लिए तो वो तिलक वर्मा ही है। इस मैच में भी तिलक वर्मा ने चौंसठ रन बनाए थे। टिम डेविड ने अच्छी खासी फिनिशिंग की थी, बहुत तेज़ बयालीस रन बनाए थे। ईशान किशन और ROHIT SHARMA ने भी बहुत तेज़ शुरुआत दी थी इस मैच में। ईशान किशन ने चौंतीस रन बनाए थे और सनराइजर्स हैदराबाद यह मुकाबला 31 रन से जीत गई थी। हालांकि अभी बहुत बड़ी जीत लग रही है कि यार 31 रन से जीत गए थे, लेकिन 277 के टारगेट में 246 तक भी पहुंचना बहुत बड़ी बात होती है और मुंबई इंडियंस ने वो करके दिखाया था। हो सकता है कल भी आपको 277 तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद अगर पहले बैटिंग करती है तो 200 220 आपको दिख जाए और कल भी एक हाई स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि वानखेड़े की पिच पे यह मैच है। अब बात कर लेते हैं head to head most runs के बारे में कि जब भी इन दोनों टीम्स ये आपस में खेलें तो सबसे ज़्यादा किसने रन बनाए। तो नो डाउट ROHIT SHARMA ने बनाए होंगे क्योंकि ROHIT SHARMA ने बहुत सारे मैचेस खेले अगेंस्ट हैदराबाद। 22 मुकाबले खेले हैं ROHIT SHARMA ने, जिनमें से 435 रन बनाए। एवरेज है 22.8 की, तो ये कोई अच्छा रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि एवरेज सिर्फ 22.8 की है, क्योंकि 22 मुकाबले खेले तो 435 रन ही बना पाए ROHIT SHARMA. और भुवनेश्वर कुमार ने बहुत ज़्यादा तंग भी किया हुआ है ROHIT SHARMA ने मैचअप्स में। ईशान किशन की बात करें तो 11 मुकाबले खेले हैदराबाद के खिलाफ, 315 रन बनाए और एवरेज है 28.6 की। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो सूर्य कुमार यादव ने 10 मैचेस खेले, दो सौ उन्यासी रन बनाए हैं, एवरेज है 31 की। मयंक अग्रवाल ने 3 मुकाबले खेले हैं मुंबई इंडियंस के खिलाफ, जिनमें से 142 रन बनाए, 47.3 की एवरेज है। मयंक अग्रवाल के काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मयंक अग्रवाल ये मैच खेलने वाले हैं।
बात कर लेते हैं नेक्स्ट की कि क्लासन ने तीन मुकाबले खेले, एक सौ चौंतीस रन बनाए और एवरेज है 67 की। तो भाई क्लासन का अगर आप ओवरऑल ये पांच रिकॉर्ड्स देख रहे हो, इसमें सबसे अच्छा क्लासन का है। तीन मुकाबले खेले, एवरेज 67 की और एक सौ चौंतीस रन बनाए और क्लासन कल भी आपको एक क्लासिक पारी खेलते हुए दिख सकते हैं। ये बात हो गई मोस्ट रन की। अब बात कर लेते हैं कि मोस्ट विकेट्स, सबसे ज़्यादा विकेट्स किसने लिए हेड टू हेड में। भुवनेश्वर कुमार ने सबसे ज़्यादा मैचेस भी खेले, पंद्रह मुकाबले खेले मुंबई इंडियंस के खिलाफ, जिनमें उन्होंने उन्नीस विकेट्स लिए थे। काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। हालांकि भुवनेश्वर कुमार अब इतने बड़े इतने अच्छे रिदम में नहीं है सीज़न, लास्ट मैच में बहुत अच्छा रिदम दिखा और अपनी टीम को मैच भी जिताया था राजस्थान रॉयल्स के अगेंस्ट लास्ट बॉल पे रोहन पावल को एलबीडब्ल्यू करके उस मुकाबले में शायद तीन विकेट भी लिए थी। तो अब थोड़ा सा रिदम में आ गए और अगर यहाँ पे थोड़ा सा अर्ली स्विंग होती है, मूवमेंट मिलती है, तो भुवनेश्वर कुमार बहुत घातक हो सकते हैं। हाँ, दूसरे नंबर पे जसप्रीत बुमराह, चौदह मुकाबले खेले सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ, सोलह विकेट्स उनमें ली है। मयंक मार्कंडे ने पाँच मुकाबले खेले और छः विकेट्स लिए। Mayank Markande if I am not wrong Mumbai Indians की तरफ से भी पहले खेलते थे, तो इसमें एसआरएच वाले भी मैच होंगे। पाँच मुकाबले खेले, छः विकेट्स लिए। हार्दिक पांड्या की बात कर ले तो तेरह मुकाबले खेले इन्होंने सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ, जिनमें से छः विकेट्स लिए। आकाश मधवाल की बात करें तो एक मुकाबला खेला है, शायद लास्ट सीजन ही की बात है, एक मुकाबला खेला आकाश मधवाल ने और उस मैच में चार विकेट लिए थे। तो मुझे नहीं लग रहा आकाश मधवाल इस मैच में खेलेंगे, शायद वही कॉम्बिनेशन रहे, लेकिन हो सकता है कुछ अगर कुछ नया ट्राई करना भी चाहे तो आकाश मधवाल खेल जाए, बट मुझे नहीं लग रहा शायद वही प्लेइंग इलेवन रह सकती है मुंबई इंडियंस की। तो ये बात हो गई head to head most wickets की। अब बात कर लेते हैं आपके फेवरेट सेक्शन की, grand league point of view से हमारे क्या बोल्ड प्रिडिक्शंस रह सकते हैं। तो इस मैच में हमारी पहली ग्रैंड लीग की बोल्ड प्रिडिक्शन है ROHIT SHARMA could be the game changer in this match. भाई सामने ना बहुत थ्रेट्स हैं। पहले थ्रेट सबसे ज़्यादा जिन्होंने बहुत मैचअप्स में परेशान किया हुआ है भुवनेश्वर कुमार। फिर बात कर लेते हैं लेफ्ट आर्म पेसर कितने हैं सामने। लेफ्ट आर्म पेसर है मार्को यानसन, जो नई बॉल के साथ बहुत घातक साबित हो सकते हैं। अगर भाई थोड़ा बहुत भी मूवमेंट मिला ना तो मैं बोलूँगा सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ भुवनेश्वर कुमार से भी ज़्यादा मूवमेंट मिल सकता है मार्को यानसन को, और as a left arm pacer बहुत ज़्यादा ट्रबल कर सकते हैं ROHIT SHARMA को मार्को यानसन। फिर बात कर लें टी नटराजन है, एक और left arm pacer, Pat Cummins भी है। तो भाई चार चार इतने अच्छे गेंदबाज होने के बाद भी अगर मैं बोल रहा हूँ ROHIT SHARMA could be the game changer in this match, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ROHIT SHARMA के बहुत सारे मैचेस से रन नहीं आए और हम सबको पता है कि यार नो डाउट बहुत बड़े प्लेयर हैं। अगर शुरुआत में मूवमेंट झेल गए, थोड़ा सा टाइम लेके खेल गए दस बारह बॉल, तो हो सकता है आपको पचास साठ सत्तर रन इस मैच में ROHIT SHARMA के बल्ले से दिख सकते हैं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कुछ कॉम्बिनेशंस में ROHIT SHARMA को ट्राई कर लेना, ज़्यादा नहीं तो दस में से तीन से चार कॉम्बिनेशंस में ROHIT SHARMA को ज़रूर ट्राई करना। आज का भी याद होगा आपको, आज मैंने बोला था नवीन उल हक को ज़रूर ट्राई करना, नवीन उल हक ने विकेट लिए। मैंने बोला था मोहसिन खान की भी ट्राई करना, लेकिन मोहसिन खान भाई देखो इंजर्ड हो गए, कंकशन सब्सटीट्यूट आ गया, नहीं तो शायद वो लास्ट में विकेट ले जाते, एक दो विकेट अगर दो ओवर और डालते तो। वरुण चक्रवर्ती के लिए बोला था, सुनील नारायण के लिए बोला था, हर्षित राणा अगर खेलेंगे उनके लिए बोला था। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ इस मैच में ROHIT SHARMA आपके लिए गेम चेंजर हो सकते हैं। बात कर लेते हैं दूसरी ग्रैंड लीग प्रिडिक्शन की कि हमारी दूसरी ग्रैंड लीग प्रिडिक्शन क्या है। Try Ishan Kishan in some combination. भाई मुझे लग रहा है ROHIT SHARMA और ईशान किशन इन दोनों में से किसी एक बल्लेबाज के कल रन आने वाले, क्योंकि मुंबई इंडियंस के पास कुछ भी नहीं है होने के लिए। मुझे लग रहा है कोई तो ओपनर ताबड़तोड़ पारी खेल के जाने वाला है और किसी एक के, या तो ईशान किशन या ROHIT SHARMA, किसी एक के ना पचास रन तो कम से कम आने वाले हैं इन दोनों या इस मैच में। तो आप ईशान किशन को कुछ कॉम्बिनेशन में ट्राई कर लेना, कुछ कॉम्बिनेशन में ROHIT SHARMA को ट्राई कर लेना, और जिन कॉम्बिनेशन में इन दोनों को ट्राई नहीं कर रहे हो उस कॉम्बिनेशन में भुवनेश्वर और मार्को यानसन को जरूर रखना, क्योंकि अगर इन दोनों को कोई आउट करेगा तो ये पावर प्ले में आउट होंगे। अगर जल्दी विकेट फेंक के जाएंगे तो पावर प्ले में बॉलिंग कौन कराएगा हैदराबाद की तरफ से? मार्को यानसन और भुवनेश्वर कुमार। और जिस कॉम्बिनेशन में इन दोनों को रख रहे हो उस कॉम्बिनेशन में फिर भुवनेश्वर कुमार और मार्को यानसन को ड्रॉप कर देना। बात कर लेते हैं अगली प्रिडिक्शन की कि हमारी अगली प्रिडिक्शन क्या है इस मैच के लिए। Try Hardik S C and V C in some combination. ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ, ये आज हमारे स्मॉल लीग के भी कैप्टन शायद हार्दिक पांड्या हो सकते हैं, क्योंकि पूरे चार ओवर करा रहे हैं। लास्ट मैच में भी चार ओवर कराए थे, विकेट्स भी लिए थे बल्ले से, हालांकि रन नहीं आए थे हार्दिक पांड्या के लास्ट मैच में, लेकिन ऐसा नहीं है कि बल्ले से रन आ नहीं सकते, बल्ले से भी रन आ सकते हैं। और मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि चार ओवर अगर हार्दिक पांड्या करा रहे हैं तो एक से दो विकेट और उसके अलावा बीस से तीस रन अगर इतना दे जाते हैं तो वो सेफ सी वी सी हो जाएंगे स्मॉल लीग में, तो ग्रैंड लीग में बहुत ज़्यादा गेम चेंजर हो जाएंगे अगर दो विकेट लेके और बीस तीस रन बना गए। तो मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि भाई एक दो विकेट ले जाए, बीस तीस रन बना जाए, अपना काम हो जाएगा और कैप्टनसी के लिए बहुत ज़्यादा सेफ ऑप्शन हो जाएंगे फिर हार्दिक पांड्या। बात कर लेते हैं अगले ऑप्शन की। अगली ग्रैंड लीग की प्रेडिक्शन क्या है? Try Klaasen as vice captain in some combinations. भाई कैप्टन तो मैं नहीं बोल रहा, क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा नीचे बैटिंग करने आ रहे हैं, उसके लिए हार्दिक वो सनराइजर्स हैदराबाद के टॉप ऑर्डर को कोलैप्स होना पड़ेगा, तब जाके एक बहुत बड़ी पारी आ सकती है। लेकिन लास्ट मैचअप भी देखा आपने, क्लासन ने मुंबई इंडियंस को मारा था, अस्सी रन बनाए थे। हमने मोस्ट रन्स की भी बात की थी, उसमें भी सबसे अच्छे अगर किसी के रिकॉर्ड्स थे तो वो क्लासन थे, सिक्सटी थ्री सिक्सटी फोर की एवरेज थी। तो इसलिए क्लासन मुंबई इंडियंस के खिलाफ हमेशा अच्छा प्रदर्शन करते हैं। इस मैच में भी हो सकता है क्लासन एक अच्छी पारी खेलते हुए दिख जाए, तो आप इनको भी एज वीसी तो ट्राई कर ही लेना कुछ कॉम्बिनेशंस में। ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्बिनेशंस में रखना ज़रूर क्लासन को। अगर आप दस कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो मैं बोलूँगा सात से आठ कॉम्बिनेशंस में क्लासन को रखना, और उन सात से आठ कॉम्बिनेशंस में दो तीन कॉम्बिनेशंस में एज वाइस कैप्टन भी क्लासन को ट्राई कर सकते हो, कोई बुरी बात नहीं है।
अगली ग्रैंड लीग की प्रेडिक्शन बात कर लेते हैं कि हमारी अगली ग्रैंड लीग की प्रेडिक्शन क्या है। Try Gerald Coetzee in some combination. भाई लास्ट मैच में रन पड़ गए, उससे लास्ट मैच खेले नहीं थे, उससे पहले जब खेले थे तो तब भी रन पड़े थे, लेकिन कोइट्जी ने ऐसा नहीं है कि विकेट नहीं लिए इस पूरे टूर्नामेंट में, पिट जाते हैं लेकिन विकेट ले जाते हैं। और कल भी हो सकता है लास्ट मैच में तो ओवर कट गए थे क्योंकि बहुत ज़्यादा पिटाई हो गई थी, दो ओवर ही डाले थे, फिर ओवर मिला ही नहीं कोइट्जी को। लेकिन अगर पहले एमआई बॉलिंग करती है तो कोइट्जी को कुछ कॉम्बिनेशंस में तो ज़रूर ट्राई कर लेना, कम से कम दो तीन कॉम्बिनेशंस में तो भाई रख ही लेना कोइट्जी को, क्योंकि अगर डेथ में आ जाते हैं यार, अगर दो विकेट ले गए तो भाई ग्रैंड लीग की टीम में तो हंड्रेड परसेंट फिट हो ही जाएंगे। और अगर बैटिंग आ जाती है कोटजी की तो ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं लेकिन दस बारह रन भी अगर दे गए तो आपको पंद्रह बीस पॉइंट्स हो जाते हैं। लास्ट मैच में भी याद होगा कोटजी ने छक्का मारा था एक, याद हो तो आपको, एक लॉन्ग ऑन की तरफ छक्का मारा था शॉर्ट बॉल पे, बहुत अच्छा शॉट था वो। तो ऐसा नहीं है कोटजी बैटिंग नहीं कर सकते, वो बैटिंग भी कर सकते हैं। तो कोटजी को आप दो तीन कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हो। बात कर लेते हैं हमारी इस मैच के लिए ग्रैंड लीग की लास्ट प्रिडिक्शन की। तो हमारी लास्ट प्रिडिक्शन रहने वाली है ट्रेविस हेड और Abhishek Sharma drop one player in some combination. मुझे लग रहा है कि कल यार या तो ट्रेविस हेड या अभिषेक शर्मा फ्लॉप होने वाले हैं कल, इनमें से एक, कोई एक अच्छा करेगा और कोई एक फ्लॉप होगा। सेम गोज फॉर उधर के भी ओपनर अभिषेक सॉरी ईशान किशन और ROHIT SHARMA. तो मुझे लग रहा है या तो ट्रेविस हेड या अभिषेक शर्मा, इनमें से कोई एक बहुत बुरी तरीके से फ्लॉप होने वाला है, क्योंकि अर्ली विकेट जाएगी हैदराबाद की, थोड़ा बहुत मूवमेंट मिलेगा। अब वो बुमराह लेके जाएंगे, तुषारा लेके जाएंगे या हार्दिक लेके जाएंगे, कौन लेके जाएगा, लेकिन एक विकेट तो जल्दी आने वाली है। और जिस तरीके से इन दोनों प्लेयर्स का गेम भी रहता है मारने के लिए जाते हैं, मुझे लग रहा है कल कोई एक बल्लेबाज बहुत जल्दी विकेट फेंक के जा सकता है। तो कुछ कॉम्बिनेशंस में हेड को रख लेना, कुछ कॉम्बिनेशंस में अभिषेक शर्मा को रख लेना, दोनों को एक साथ ज़्यादा कॉम्बिनेशंस में ट्राई मत करना, क्योंकि मुझे लग रहा है एक फ्लॉप हो सकता है कोई भी इन दोनों में से एक प्लेयर। तो ये हो गई आज की हमारी ग्रैंड लीग की प्रिडिक्शन। अब हम बात कर लेते हैं हमारी स्मॉल लीग टीम के बारे में, क्या इस मैच के लिए हमारी स्मॉल लीग की टीम क्या रहने वाली है। ये जो आपको हमारी स्क्रीन पे दिख रही है ये इस मैच की स्मॉल लीग की टीम है। ये अभी फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है फाइनल टीम में चेंजेस होते हैं। कल भी जो हमने टीम दी थी वीडियो में, उसमें आज फाइनल चेंजेस थे। हर्षित राणा को हमने रखा था, सीवीसी हालांकि सेम ही थे, लेकिन इसलिए सीवीसी भी वाइस कैप्टन भी हमने लोकेश राहुल बना दिया मार्कस स्टोइनिस की जगह पे। तो बहुत सारे चेंजेस हो जाते हैं। पहले बॉलिंग कर रहे थे नवीन उल हक मस्ट हो जाते हैं, सेकंड बॉलिंग केकेआर कर रही थी वरुण चक्रवर्ती मस्ट हो गए थे, इसलिए हमने रखा था। तो टॉस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, ये फाइनल टीम नहीं है, लेकिन अभी आपको समझाने के लिए अभी के लिए हमारी ये टीम है। विकेट कीपिंग सेक्शन में हमने क्लासन को रखा हुआ है, ईशान किशन को भी रखा हुआ है, दोनों बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं। क्लासन का तो फॉर्म भी बहुत अच्छा लगा हुआ है इस सीज़न। ईशान किशन का उस तरीके से बल्ले से रन नहीं आए, लेकिन अब जैसा मैं बता रहा हूँ, मुंबई इंडियंस के पास खोने के लिए कुछ नहीं है। तो जब किस टीमों के पास खोने के लिए कुछ नहीं होता है, आरसीबी को देख लो, खोने के लिए कुछ नहीं भाई, बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं सारे बल्लेबाज, सारे गेंदबाज। तो हो सकता है कल वही सेम चीज़ मुंबई इंडियंस की तरफ से देखने को मिल जाए और कल बहुत एक अलग मुंबई इंडियंस हमें देखने को मिल जाए और बहुत अच्छा प्रदर्शन आ जाए। तो ईशान किशन को भी रखा है, क्लासन को भी रखा है विकेट कीपिंग ऑप्शन में, सूर्य कुमार यादव को रखा है जो हमारे इस टीम के वाइस कैप्टन भी है, लास्ट मैच में भी हमारे कैप्टन थे, पचास रन बना के गए थे। आ, इस मैच में भी सूर्य कुमार यादव हमारे वाइस कैप्टन है। बैटिंग सेक्शन में हमने ROHIT SHARMA को भी रखा है। ROHIT SHARMA को आप ड्रॉप भी कर सकते हो, हालांकि बहुत बड़ा रिस्क होगा, लेकिन अगर आप मार्को यानसन को अपनी स्मॉल लीग की टीम में रख रहे हो तो मार्को यानसन को अगर रखना है तो ROHIT SHARMA को आप ड्रॉप भी कर सकते हो। हालांकि मैं इस मैच में ROHIT SHARMA को ड्रॉप नहीं करूंगा, स्मॉल लीग में भी अगर खेलते हैं तो, क्योंकि मुझे लग रहा है ROHIT SHARMA के बल्ले से कल कम से कम चालीस से पचास रन तो आ सकते हैं। ट्रेविस हेड को भी हमने टीम में रखा है, अभिषेक शर्मा को भी हमने टीम में रखा हुआ है, हालांकि दोनों को सीवीसी नहीं किया हुआ है लेकिन दोनों को रखा हुआ है। आप चाहो तो ट्रेविस हेड को कैप्टन भी कर सकते हो, लास्ट मैच में भी अच्छी पारी आई, हालांकि बहुत स्लो आई थी लेकिन पारी अच्छी आई थी, पॉइंट्स आपको दिए थे। तो ट्रेविस हेड, क्लासन, ये दो आपके पास बहुत अच्छे ऑप्शन है जिनको आप ट्राई कर सकते हो। और अगर मुंबई की पहले बॉलिंग होती है तो आप जसप्रीत बुमराह को भी एस सी वी सी ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग में भी। ये हमारा बैटिंग सेक्शन हो गया। ऑलराउंडर सेक्शन में हमने सिर्फ एक ऑलराउंडर को पिक किया, हार्दिक पांड्या को, जिनको हमने अपनी टीम का कप्तान भी बनाया हुआ है। सिर्फ वही रीज़न जो आपको मैंने पहले बताया कि चार ओवर भी करा रहे हैं, उसके अलावा बैटिंग से भी बैटिंग आ ही रही है, और अगर बैटिंग आती है तो बीस तीस रन तो मैं कम से कम हार्दिक पांड्या से एक्सपेक्ट कर ही सकता हूँ। कैप्टन हमारे हार्दिक पांड्या हो गए। बॉलिंग सेक्शन में हमने जसप्रीत बुमराह को रखा हुआ है, पैट कमिंस को रखा हुआ है, टी नटराजन को रखा हुआ है और थुशारा को रखा हुआ है। अगर मुंबई की पहले बॉलिंग नहीं हुई तो शायद मैं थुशारा को ना रखूं, और अगर हैदराबाद की पहले बॉलिंग नहीं हुई तो शायद मैं टी नटराजन को ना रखूं। तो ये दोनों मेरे डिपेंड करेंगे कि किसकी पहले बॉलिंग है। इन दोनों में से जिसकी भी पहले बॉलिंग होगी वो हंड्रेड परसेंट मेरी टीम में रहेंगे, जिसकी बॉलिंग नहीं होगी उसकी जगह पे हो सकता है मैं एक एक्स्ट्रा बैटर ऐड कर लूँ, वो तिलक वर्मा भी हो सकते हैं, वो as an allrounder Marco Jansen भी हो सकते हैं। मैं किसको ऐड करूँगा ये आपको फाइनल पता चल जाएगा Telegram पे। तो अभी के लिए ये हमारी टीम है, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है क्योंकि आपको पता है फाइनल टीम कहाँ पे मिलेगी। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram चैनल पे। Telegram चैनल का लिंक कहाँ पे, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। तो इंतज़ार किस बात का भाई, डेली वहाँ पे क्लीन स्वीप कर रहे हैं लोग, आप किस बात के लिए पीछे हो? फटाफट से जाओ वहाँ पे जाके Telegram चैनल को ज्वाइन करिए, वहाँ पे फ्री आपको हम टीम देते हैं, कोई चार्जेस नहीं लेते हैं टीम देने के। और सात बजे के बाद जैसे ही टॉस आ जाता है आपको लाइनअप बताते हैं, ऑडियो क्लिप्स भी भेजता हूँ मैं अपनी, समझाता हूँ ग्रैंड लीग में किसको ट्राई कर सकते हो किसको नहीं कर सकते हो, स्मॉल लीग के लिए क्या सेफ हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। तो फटाफट से आके Telegram चैनल ज्वाइन करो और अच्छी खासी विनिंग करिए हर मैच में स्मॉल लीग की टीम से। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, thank you.